बैंक निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका स्वागत है। डेली चार्ट पे हम आ गए हैं और आज हमने देखा है मार्केट 39,395 पे आके क्लोज किया है और जैसे मैंने आपको कहा था कि ये अगर इस नंबर पे मतलब 400 के नीचे आके अगर क्लोज करता है तो हमें और शार्प सेलिंग देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे कुछ बातें बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए जो मैं आपसे करने वाला हूँ, ध्यान से सुनिएगा। मार्केट ने पिछले तीन दिन से, तीन दिन का मतलब हुआ है बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार, यह तीन दिन में मार्केट ने बहुत अच्छा एक सेलिंग दिखाया था और मैंने आपसे कल कहा था कि कल मतलब आज के दिन आपको पैनिक सेलिंग दिख सकता है। और देखिए यहाँ पे सेलिंग का जो ऑर्डर लगा है वो शानदार तरीके से लगा है। इसमें अगर हम कैंडल वाइज देखते हैं डेली चार्ट पे तो हमको ये लगातार दो बार यहाँ पे हमको इन्वर्टेड हैमर यहाँ पे शानदार तरीके से बनता हुआ दिखा है। इसके बाद आपको बहुत बड़ा एक गिरावट आने का संभावना यहाँ पे आ सकता है, इसलिए उसी हिसाब से अब हम ट्रेड करने वाले हैं। हाँ, उसी के साथ हमको ये भी ध्यान रखना है कि उनतालीस हजार दो सौ का एक शानदार रेजिस्टेंस भी है, इसको आपको भूलना नहीं चाहिए। मैं आपको दिखा देता वो रेजिस्टेंस कहा ये है, यहाँ पे आके मार्केट ने क्लोज किया है। मतलब यहाँ पे दो बातें हो सकती है, एक अगर मार्केट यहाँ पे सस्टेन कर गया तो यहाँ से वो रिवर्सल भी जा सकता है, लेकिन पल भर के लिए होगा, वो वापस नीचे आएगा। लेकिन अगर यहाँ से वो मार्केट में अगर सस्टेन नहीं करता है तो बहुत जबरदस्त यहाँ से नीचे आपको गिरावट कल देखने को मिल सकता है। आइए अब हम चलते हैं हमारे <clears throat> अगला 15 मिनट के कैंडल पे, तो हम ये देख पाएंगे कल के दिन मतलब सोमवार को हम किस तरीके से ट्रेड कर पाएंगे। तो पहले हम कैंडल को 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे सेट कर लेते हैं। तो आज का ट्रेड आप देखिए, आज का ट्रेड ऐसा रखा, शुरुआत में ही एक बहुत शानदार कंसोलिडेशन मार्केट ने यहाँ पर दिया है। लगभग तीन बजे तक ये मार्केट इसी रेंज पे घूमता रहा आज सारा दिन, और आखिर में आके थोड़ा बहुत एक रेंज बनाया था यहाँ पर। तो ये जो रेंज बाउंड जो एक बना था आज लगभग ये 250 पॉइंट का, इसी रेंज के अंदर मार्केट आज पूरा रोल आउट करता रहा। अब हमको कल किन किन चीजों पे ध्यान देना है, देखिए जिस तरीके से 39,395 का हमको एक यहाँ पे क्लोज मिला है, उसके हिसाब से अगर मार्केट कल फिर से इसी के आसपास अगर शुरू होता है तो आपको वहां पे बहुत शानदार तरीके से थोड़ी देर इंतजार करना है और आपको बहुत अच्छा पैनिक सेलिंग यहाँ पे देखने को मिलेगा। लेकिन वहां से एक बात है जो मैंने आपको कहा कि यहाँ पे 39,200 का जो यहाँ पे पहले एक रेजिस्टेंस बना था वो अब सपोर्ट लेवल बनेगा इसका, इसलिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा सतर्क रहना है। यहाँ से मार्केट रिवर्सल भी जा सकता है कुछ पल के लिए, फिर वहां से वापस आएगा। इस बात को आपको ध्यान में रखना ही पड़ेगा, नहीं तो आप पहले से पुट लेके बैठ जाएंगे और आप कहेंगे कि ये पचास सौ अगर मार्केट मान लीजिए कल सौ पॉइंट नीचे होता है, सौ पॉइंट नीचे अगर मार्केट गैप डाउन अगर ओपन होता है तो लगभग 200 के आसपास होगा, मतलब उनतालीस हज़ार दो सौ के आसपास अगर मार्केट शुरू होता है तो मार्केट शुरू होते ही एक आपको रिवर्सल दिख सकता है। इसलिए आपको उस रेंज पे, उस पॉइंट पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब बात करते हैं मार्केट अगर गैप अप ओपन होता है, लगभग 300-400 पॉइंट के अगर ऊपर जाता है, अगर मार्केट आपको 3600 के आसपास आसपास अगर ओपन होता हुआ दिख रहा है तो वहां पे आपको फिर से थोड़ा सा वेट करना है और वहां से आपको लगभग थोड़े से सस्टेन करने के लिए अपने आप को थोड़ा समय देना पड़ेगा, लगभग 10-15 मिनट। उसके बाद जो उसके बाद जब अगर मार्केट नीचे आता है तो आप शानदार तरीके से पहले ही वहां पे अगर आपको एक इन्वर्टेड कैमर इन्वर्टेड हैमर अगर कैंडल दिख जाता है, अगर पहले या दूसरे तीसरे पे आपको एक बेरिश एनगल्फिंग कैंडल अगर दिख जाता है तो ऐसे समय पे आपको और विचार करने की जरूरत नहीं है, बहुत शानदार वहां से मार्केट बहुत तेजी से नीचे आएगा। लेकिन अगर मार्केट शुरू होते ही अगर वहां से उछाल लेता है तो थोड़ा सा वेट करिए, ऊपर जाने दीजिए मार्केट को, वहां से प्राइस एक्शन बनने का वेट करिए, फिर आप वहां पे एक कॉल ले सकते हैं। अब बात करते हैं मार्केट अगर गैप डाउन अगर ओपन होता है, गैप डाउन अगर ओपन होता है लगभग उनतालीस हजार सौ या उनतालीस हजार के आसपास अगर मार्केट अगर ओपन होता है, ऐसे समय पे आपको एक प्राइस एक्शन का वेट करना है। प्राइस एक्शन का वेट करके ही फिर आपको आगे का थोड़ा सा निर्णय लेना पड़ेगा। वहां से मार्केट किसी भी ओर जा सकता है, हो सकता है मार्केट वहां से ऊपर भी जाए या आपको नीचे भी आता हुआ देखे, लेकिन गैप डाउन में आपको शानदार तरीके से एक जब तक सेटअप ना बने आप वहां पे जल्दबाजी ना करें। लेकिन अगर मार्केट जिस तरीके से आज खुला था, सिर्फ साठ पॉइंट के आसपास खुला था, ये देखिए ये जो है ना साठ पॉइंट के आसपास खुला था मार्केट आज, तो ऐसे अगर कल आपको इसी रेंज के अंदर आपको कल मिल जाता है, मतलब रेंज का मतलब है उनतालीस हज़ार चार सौ से लेके उनतालीस हज़ार दो सौ के बीच अगर मार्केट आपको खुलता हुआ दिख रहा है तो वहां पे थोड़ा सा आपको सचेत हो जाना पड़ेगा, नहीं तो आप बहुत जल्दी कल के दिन ट्रैप हो जाएंगे। तो ट्रैप होने से बचने के लिए आपको थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा, मार्केट को थोड़ा सेट होने दीजिए, उसके बाद आप दस पंद्रह मिनट बाद एंट्री लेंगे तो उसमें कोई आपका खराबी नहीं होगा, लेकिन आपका पैसा बहुत सारा बच जाएगा। तो कल के दिन, सोमवार के दिन तुरंत ट्रेड लेने से आपको बचना ही पड़ेगा। मार्केट ऐसे रेंज पे आके अपना क्लोज दिया है। आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक का जो हमने एक टारगेट रखा है कम से कम 100 लाइक हो जाना चाहिए। 100 लाइक होगा तो मैं आपके लिए और शानदार इस तरीके के वीडियो लाऊंगा। अगले वीडियो में मैं आपसे मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।